अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। मैं हूं शेखर त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब CHANNEL अखंड मंथन। जैसा कि भविष्य मालिका वेबसीरीज को आप सभी दर्शकों ने अपार लोकप्रियता प्रदान की और इसे अब तक चार करोड़ दर्शक देख चुके हैं, किंतु बहुत सारे ऐसे दर्शक हैं जो ये भी प्रश्न उठाते हैं कि यदि ये बातें सत्य नहीं हुई तो फिर क्या होगा। तो दर्शकों, इसके लिए हम कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि जो भविष्यवाणियां हम आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं वो भविष्य मालिका ग्रंथ में लिखी गई हैं और इसमें हम अपनी तरफ से कोई भी तथ्य नहीं जोड़ रहे हैं। ये और बात है कि यदि ये बातें सत्य नहीं होती हैं तो हमें समय की प्रतीक्षा करनी होगी। वैसे भी ये जो भविष्यवाणियां हैं वो भगवान श्री जगन्नाथ के मुख से प्रकट हुई हैं और उन्हें पंचसखाओं द्वारा लिपिबद्ध किया गया है। तो 8वें सीजन के पांचवें एपीसोड में देखिए कि कैसे होने जा रहा है नई मानव सभ्यता का उदय। लेकिन प्रश्न ये है कि क्या ये मानव सभ्यता सनातन सभ्यता से अधिक उन्नत एवं संस्कारवान होगी? तो चलिए बढ़ते हैं इसी खोज की ओर। कहा जा रहा है कि भविष्य मालिका में यह स्पष्ट रूप से लिखा गया है कि संपूर्ण युग परिवर्तन के पश्चात एक अत्यंत उन्नत किस्म की मानव सभ्यता का विकास होगा और यही मानव सभ्यता विनाश के बाद पुनर्निर्माण की नींव रखेगी। इस मानव सभ्यता में पर्यावरण के अनुकूल ही विकास के कार्य किए जाएंगे, किंतु सबसे बड़ा प्रश्न यह है कि इतने बड़े विनाश के पश्चात पुनर्निर्माण के लिए धन कहां से आएगा? तो इसका उत्तर भी भविष्य मालिका ग्रंथ में लिखा है। कहा जा रहा है कि भारत के प्राचीन धनी मंदिर अपना खजाना खोल देंगे और कुछ ऐसे साधु संत संसार के सामने आएंगे जो अपनी दिव्य दृष्टि से भूमि में गड़े हुए खजाने का पता बताएंगे। धीरे धीरे मानव सभ्यता संगठित होती जाएगी और 2035 तक मानव सभ्यता का एक नया स्वरूप संसार के समक्ष प्रस्तुत होगा। इस कालखंड में जो भी लोग रहेंगे उनकी आध्यात्मिक ऊर्जा का स्तर बहुत ऊंचा होगा और वे आध्यात्मिक परंपराओं की खोज करते हुए एक नया आकाशीय रिकॉर्ड बनाएंगे। भारतीय नागरिकों द्वारा फैलाया गया ये ज्ञान धीरे धीरे सारे संसार को प्रकाशित करने लगेगा और इसी के बाद सारे संसार के मनुष्यों की मानसिकता में एक बहुत बड़ा परिवर्तन देखने को मिलेगा। एक बार पुनः आपको याद दिला दें कि सर्वाधिक विनाश का जो समय रहेगा वह मार्च 2025 से फरवरी 2026 तक रहेगा एवं इसी अवधि में शनि मीन राशि में प्रवेश करेंगे। 2030 तक युग परिवर्तन के दौरान होने वाले महाविनाश का कार्य पूरा हो जाएगा। 2035 तक युद्ध एवं प्राकृतिक आपदा से घायल हुई पृथ्वी भी ठीक होने लगेगी। किंतु सबसे बड़ी मानव सभ्यता के विकसित होने से पूर्व क्या आप युद्ध और आपदा से होने वाले विनाश के लिए तैयार हैं? क्योंकि जो विनाश लीला होने वाली है वह कोई साधारण विनाश लीला नहीं होगी।
क्योंकि भविष्य मालिका में यह भी लिखा है कि गर्मियों के मौसम में ही विपत्तियों का दौर आरंभ हो जाएगा, जो धीरे धीरे फैलता जाएगा। प्रातः काल से लेकर सायंकाल तक बस लोगों के मरने के ही समाचार मिलेंगे। सारे संसार के जंगल में आग लग जाएगी, सभी चट्टाने पहाड़ अपनी धुरी से खिसकने लगेंगे। इसे धरती के समतलीकरण की प्रक्रिया भी कहा जा रहा है, जिसमें प्रत्येक दस में से एक व्यक्ति ही जीवित बच सकता है। बीमारियों का दौर बुखार से आरंभ होगा, जो धीरे धीरे पेट की बीमारी, लीवर की बीमारी, त्वचा के रोग एवं अंत में हृदय रोग में परिवर्तित हो जाएगा। कई लोगों के शरीर पर तो बड़े बड़े घाव उभर आएंगे और उनके शरीर ज्वर से तपने लगेंगे। किंतु ऐसा होने के पूर्व कुछ लक्षण भी सामने आएंगे जिनकी पड़ताल का जिम्मा हम आपको सौंपते हैं। अब आप ही बताएं कि क्या वैसा समय आ चुका है, क्योंकि भयंकर विनाश लीला से पूर्व संसार में कुछ लक्षण प्रकट होंगे जो कि इस प्रकार से बताए गए हैं। पहला लक्षण ये होगा कि जो लोग ईश्वर को भूल जाएंगे और लोग ईश्वर में विश्वास करना छोड़ देंगे। जो लोग ईश्वर में विश्वास करेंगे उनका भी उपहास उड़ाया जाएगा। बड़ों एवं गुरुजनों के प्रति लोगों का सम्मान कम हो जाएगा। कई असामाजिक लोग भाषण या फिर अपनी सम्मोहन कला से लोगों के सामने स्वयंभू गुरु या अवतार बनकर आ जाएंगे। लोग अपने माता पिता की उपेक्षा करेंगे एवं पत्नी के प्रति आसक्ति बढ़ती जाएगी। प्राचीन परंपराएं नष्ट हो जाएंगी। बेईमानी से कमाए गए धन को सबसे अच्छा माना जाएगा और जो व्यक्ति सबसे अधिक धनी होगा उसे ही श्रेष्ठ माना जाएगा, भले ही उसने अधर्म के द्वारा धन का अर्जन क्यों ना किया हो। अपराधी खुलेआम हथियार लेकर घूमेंगे और महिला पुरुष अपनी विनम्रता खो देंगे। छोटे बच्चे यौन संबंधों के आदी हो जाएंगे और वे भी संतान पैदा करने लगेंगे। समान लिंग के लोग आपस में विवाह करने लगेंगे और इसी कारण अनाचार और झगड़े बढ़ने लगेंगे। सूर्य से धूप नहीं बल्कि आग बरसने लगेगी एवं हवाओं के स्थान पर आंधियां चलने लगेंगी। रिश्तेदारों एवं परिवार के लोगों के मध्य भी यौन संबंध बनने लगेंगे। खेतों की फसल वर्षा के अभाव में सूख जाएगी और किसान खेती करना बंद कर देंगे। कहा जा रहा है कि इस दौरान ऐसी ऐसी महामारियां सामने आएंगी कि जिसके आगे डॉक्टर भी हाथ खड़े कर देंगे और वे चिकित्सा में असमर्थता व्यक्त करेंगे। मरने वालों की संख्या इतनी बढ़ जाएगी कि लोग अंतिम संस्कार तक नहीं कर पाएंगे और वे शवों को घर में ही छोड़कर बाहर भाग जाएंगे। स्वयं श्री अच्युतानंद दास के शब्दों में देखिए वो क्या कहते हैं, रोगा न चिन्हिबे निदान न जनिबे वैद्य बुलाइबे। अर्थात ऐसे लोगों का एक वर्ग सामने आएगा जो ना तो बीमारी को समझेंगे ना ही इलाज के बारे में जानेंगे, लेकिन फिर भी वो डॉक्टर कहलाएंगे। इतना ही नहीं, श्री अच्युतानंद दास जी ने डॉक्टरों को भी चेतावनी देते हुए कहा है, आद्या वैद्य थारे प्रकाश होइबो अरे अन्यथा हेबे नशा, वैद्य नाश जेबे होइबो ओ बारंग औके हेबे धंगशा। अर्थात खून की उल्टी वाली महामारी की शुरुआत सबसे पहले डॉक्टरों से होगी और भारी संख्या में उन्हीं की मृत्यु होगी। ऐसे में महामारी का इलाज करने वाले बहुत कम लोग बचेंगे। तो आज के एपिसोड में बस इतना ही। आगे के एपिसोड में ऐसे ही और लक्षणों के विषय में आपको जानकारी देंगे और बताएंगे कि कहां और कैसे होने वाला है कल्कि अवतार।
अब आप ही तनिक विचार करें कि ऊपर जो लक्षण बताए गए हैं, क्या वैसा समय आ गया है? यदि इसका उत्तर हाँ है तो फिर विनाश का समय निकट है, किंतु यदि इसका उत्तर ना है तो फिर अभी विनाश का समय दूर है। यदि आप भी भविष्य मालिका के विद्वान हैं और उस पर शोध कार्य कर रहे हैं तो भविष्य मालिका ग्रंथ से जुड़े कार्यक्रम आप वीडियो के फॉर्मेट में हमें हमारे व्हाट्सएप नंबर सात नौ शून्य पाँच चार एक चार नौ छः पाँच पर भेज सकते हैं। इसके अतिरिक्त यदि आप ज्योतिषी हैं और भविष्यवाणी का कार्य करते हैं और आपने सटीक भविष्यवाणियाँ की भी हैं तो उसे भी आप वीडियो या टेक्स्ट फॉर्मेट में आप हमारे व्हाट्सएप नंबर सात नौ शून्य पाँच चार एक चार नौ छः पाँच पर भेज सकते हैं। धन्यवाद इतना बहुमूल्य समय हमें प्रदान करने के लिए। नमस्कार।